दोस्तों देखिए, पिछले वीडियो में हमने आपको manures and fertilizer के बारे में कुछ हमने आपको जानकारी दे दी थी, जैसे कि उसका क्लासिफिकेशन होता है, ठीक है। तो उसके क्लासिफिकेशन के बारे में जैसे आपका स्ट्रेट Fertilizer क्या होता है, कॉम्प्लेक्स Fertilizer क्या होते हैं, मिक्स्ड Fertilizer क्या होते हैं, ठीक है, एसिडिक, बेसिक, न्यूट्रल, इन सभी Fertilizer के बारे में जानकारी दे दी थी। और manures क्या होते हैं और Fertilizer इनके अलग अलग इनको जो है बता दिया था, एक्सप्लेन कर दिया था। आगे जो है इसी क्रम में आगे इनके nitrate fertilizer, ammoniacal fertilizer, ammoniacal nitrate fertilizer और आपके एमाइड Fertilizer, इनसे जो है आपके एक या दो क्वेश्चन बल्कि तीन क्वेश्चन आपके परीक्षा में आने के जो है चांसेस हैं। उनमें कौन से नाइट्रेट Fertilizer होते हैं, कौन से अमोनिकल Fertilizer होते हैं, Nitrogenous fertilizer में कौन से नाइट्रोजन Fertilizer होते हैं। जैसे सबसे पहले Fertilizer हम लोग प्राइमरी में नाइट्रोजन देते हैं, फास्फोरस देते हैं, पोटास देते हैं। तो नाइट्रोजन में पौधे जो है कुछ तो नाइट्रेट फॉर्म में ग्रहण करते हैं, कुछ आपके अमोनिकल फॉर्म में ग्रहण करते हैं, ठीक है, और कुछ आपके जो है, तो इसी प्रकार से Fertilizer को बनाया गया है। नाइट्रेट Fertilizer, अमोनिकल Fertilizer और कुछ आपके अमोनिकल नाइट्रेट Fertilizer होते हैं और कुछ आपके एमाइड Fertilizer होते हैं, ठीक है। तो इनको इसी हिसाब से जो है इनको बनाया गया है। तो उसी क्रम में इनसे पूछा जाता है कि निम्न में से कौन सा नाइट्रेट Fertilizer है, बताइए कि निम्न में से कौन सा नाइट्रेट Fertilizer है, हो सकता है पूछ ले। तो नाइट्रेट Fertilizer के हमने अलग से नाम लिखे हुए हैं, अमोनिकल Fertilizer के अलग से नाम लिखे हुए हैं, अमोनिकल नाइट्रेट Fertilizer के अलग से नाम है और आपके एमाइड Fertilizer के अलग नाम है, ठीक है। अब इनमें कितने परसेंट नाइट्रोजन पाई जाती है उन पर भी चर्चा करेंगे और इनसे जो इम्पोर्टेंट पॉइंट बनेंगे उसके बारे में भी हम लोग बात करेंगे, ठीक है। यदि आपने पिछला वीडियो हमारा नहीं देखा है तो प्लीज़ चैनल पर जाएं, ऊपर ही आपको हमारा वीडियो मिल जाएगा, उसे एक बार देख लें, ठीक है। उसके बाद इस वीडियो को देखें तो आपको अच्छा समझ में आएगा। देखिए नाइट्रेट Fertilizer, नाइट्रेट Fertilizer का मतलब होता है ऐसे Fertilizer जिनके लास्ट में नाइट्रेट लगाओ, सीधा सीधा समझ लें, जिनके लास्ट में, उनके नाम के लास्ट में नाइट्रेट लगाओ, समझ लीजिए कि वह नाइट्रेट Fertilizer है। For example calcium nitrate, sodium nitrate, दोनों में क्या लगा हुआ है, दोनों में नाइट्रेट लगा हुआ है। इनके फॉर्मूला की यदि हम बात करें तो इसका फॉर्मूला होता है CaNO3 और सोडियम नाइट्रेट के का फॉर्मूला होता है NaNO3, ठीक है। तो इनके फॉर्मूला के हिसाब से भी दे सकता है, ठीक है, नीचे दे दे कि निम्न में से कौन सा फॉर्मूला सही है, ठीक है, इस प्रकार से। अब इनमें जो है कैल्शियम नाइट्रेट में जो नाइट्रोजन की मात्रा है वह 15.5% होती है और सोडियम नाइट्रेट में जो नाइट्रोजन की मात्रा है वह 16% यानी कि 16% तक होती है। कितनी होती है? 16% होती है। इसके अलावा थोड़ी सी इसके बारे में और बात कर लें तो जो नाइट्रेट Fertilizer होते हैं वह हाई लीचिंग वह हाई लीच करते हैं। क्या करते हैं? वह हाई लीचिंग लॉस करते हैं, हाई लीचिंग लॉस करते हैं, ठीक है। अब यह जो है सॉल्युबिलिटी इन वाटर, यानी कि यह जो है सॉल्युबल हो जाते हैं, वाटर में सॉल्युबल होते हैं। हाइग्रोस्कोपिसिटी भी इनकी होती है, इनमें हाइग्रोस्कोपिसिटी भी पाई जाती है। और जो नाइट्रेट Fertilizer होते हैं उनको हम लोग सभी फसलों में, ऑल क्रॉप्स में दे सकते हैं। नाइट्रेट Fertilizer को ऑल क्रॉप्स में दे सकते हैं, एक्सेप्शन आपका पैडी, एक्सेप्ट पैडी, यानी कि पैडी को छोड़ करके सभी क्रॉप्स में हम नाइट्रेट Fertilizer को दे सकते हैं। क्यों? अब देखिए नाइट्रेट Fertilizer को हम लोग पैडी में अमोनिकल के रूप में देते हैं, किसी भी Nitrogenous fertilizer को अमोनिकल के रूप में देते हैं, because जो आपका धान होता है या पैडी जो होता है वह नाइट्रेट फॉर्म में ग्रहण नहीं करता है, नाइट्रेट फॉर्म में ग्रहण नहीं करता है नाइट्रोजन को, वह अमोनिकल के फॉर्म में नाइट्रोजन को ग्रहण करता है, इसलिए उसे अमोनिकल फॉर्म में दिया जाता है, ठीक है। अब इसका कुछ अलग लॉजिक है, लॉजिक बताएंगे, वह आपके मतलब का है नहीं, लॉजिक बताएंगे समय ज़्यादा जाएगा इसलिए उसको जो है छोड़ देते हैं। उसका लॉजिक कुछ यही है कि जैसे नाइट्रेट होता है, नाइट्रेट पहले बदलता है, फिर यह टूटता है NO2 में, NO2 में टूटता है, फिर उसके बाद यह NO बनाता है और NO के बाद फिर यह N2O बनाता है और N2O के बाद N2 बनाता है। ऑक्सीजन जो स्वतंत्र नाइट्रोजन बचती है वह वायुमंडल में चली जाती है और पौधे को कुछ नहीं मिल पाता, इसलिए नाइट्रेट को हम, इसलिए धान के खेत में हम नाइट्रेट Fertilizer का प्रयोग नहीं करते हैं, ठीक है। इसमें कुछ बैक्टीरिया भी पाए जाते हैं। इसमें दो जोन होते हैं, एक आपका रिड्यूस्ड जोन होता है धान के खेत में, दूसरा आपका ऑक्सीडाइज्ड जोन होता है। यदि हम ऑक्सीडाइज्ड जोन में किसी भी Fertilizer को देते हैं तो वहाँ तो नाइट्रेट Fertilizer देंगे, लेकिन जब रिड्यूस्ड जोन होगा एनारोबिक कंडीशन में हम नाइट्रेट Fertilizer को ना दे करके अमोनिकल Fertilizer का प्रयोग करते हैं, ठीक है। अब देखिए अमोनिकल Fertilizer, ऐसे Fertilizer जिनमें अमोनिया लगा हो या अमोनिकल लगा हो, जैसे देखिए एनहाइड्रस अमोनिया, एनहाइड्रस अमोनिया 82% नाइट्रोजन पाया जाता है। सबसे ज़्यादा पूछा जाता है, क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो अमोनिया सबसे ज़्यादा नाइट्रोजन किस Fertilizer में पाया जाता है, तो सबसे ज़्यादा नाइट्रोजन जो है आपके एनहाइड्रस अमोनिया में पाया जाता है। किस में पाया जाता है? एनहाइड्रस अमोनिया में पाया जाता है, 82% नाइट्रोजन पाया जाता है। और यह जो है आपका किस फॉर्म में होता है? यह आपका लिक्विड फॉर्म में होता है। इसे भी याद रखना कि एनहाइड्रस अमोनिया जो है यह आपका लिक्विड फॉर्म में होता है। उसके अलावा अमोनियम सल्फेट की यदि हम बात करें तो जो अमोनियम सल्फेट होता है उसमें 20.6% जो है नाइट्रोजन पाया जाता है। कितना? 20.6%।
अमोनियम बाइकार्बोनेट की यदि हम बात करें तो अमोनियम बाइकार्बोनेट में 17% नाइट्रोजन पाया जाता है। कितना? 17% नाइट्रोजन पाया जाता है। तो ये मुख्य मुख्य हमने आपको लिख दिए हैं, इन्हीं से आपका पूरा परीक्षा में पूछा जाएगा, इसके बाहर नहीं आएगा। अमोनियम नाइट्रेट Fertilizer की यदि हम बात करें तो देखिए इसमें अमोनिकल Fertilizer में थोड़ा सा और देख लें कि इसमें भी सॉल्युबिलिटी या सॉल्युबल या घुलनशील होते हैं, घुल जाते हैं, ठीक है। उसके बाद हाइग्रोस्कोपिसिटी भी इनकी होती है, यह हाइग्रोस्कोपिक भी होते हैं, और यह जो है किसमें दिए जाते हैं? <coughs> रिड्यूस्ड कंडीशन में दिए जाते हैं। किसमें दिए जाते हैं? रिड्यूस्ड कंडीशन में। अमोनिकल Fertilizer को भी हम ऑल क्रॉप्स में दे सकते हैं, लेकिन बेसल एंड टॉप ड्रेसिंग के रूप में। बेसल भी दे सकते हैं इसको हम, ऑप और टॉप ड्रेसिंग के रूप में भी दे सकते हैं, ठीक है। अब जैसे आपका अमोनियम नाइट्रेट है, अमोनियम नाइट्रेट Fertilizer जो भी है, अमोनिकल नाइट्रेट Fertilizer हैं, वह क्या होते हैं? देखिए जैसे जिसमें अमोनियम भी लगा हो नाइट्रेट भी लगा हो, तो अमोनियम नाइट्रेट 33% नाइट्रोजन पाई जाती है। कैल्शियम अमोनियम नाइट्रेट इसमें 25% नाइट्रोजन पाई जाती है, जिसे किसान खाद भी कहा जाता है। कैल्शियम नाइट्रेट को किसान खाद भी कहा जाता है, इसे नाइट्रोचाक भी कहा जाता है, नाइट्रोचाक भी कहा जाता है, इसे नाइट्रोलाइम भी कहा जाता है, और इसे डोलोमाइट या नाइट्रोडोलोमाइट भी कहा जाता है। तो इसके कई नाम हैं, क्वेश्चन डायरेक्टली पूछ लिया जाता है कि CAN calcium ammonium nitrate या कैन खाद किसे कहा जाता है, तो कैल्शियम अमोनियम नाइट्रेट को, या किसान खाद किसे कहा जाता है, कैल्शियम अमोनियम नाइट्रेट को, जिसमें नाइट्रोजन की मात्रा 25% होती है। कितनी होती है? 25% होती है। उसके बाद अगला आता है ammonium sulphate nitrate. Ammonium sulphate nitrate जिसमें नाइट्रोजन की मात्रा 26% तक होती है। कितनी होती है? 26% तक अमोनियम की नाइट्रोजन की मात्रा होती है, ठीक है। तो ये जो है आपके, अब जैसे अमोनिकल नाइट्रेट है, यह आपका एक्सक्लोज अमोनियम नाइट्रेट है, यह जो है यह आपका एक्सप्लोजिव यानी कि जो विस्फोटक पदार्थ बनाए जाते हैं उसमें भी इसका प्रयोग किया जाता है। अमोनियम नाइट्रेट का प्रयोग किया जाता है, जो विस्फोटक पदार्थ बनाए जाते हैं उसमें भी इसका प्रयोग किया जाता है। तो यह थे आपके Nitrogenous fertilizer. आगे बात करते हैं फॉस्फेटिक। देखिए बात करते हैं फॉस्फेटिक Fertilizer के बारे में। Nitrogenous fertilizer के बारे में हमने आपको बता दिया। आगे बात करते हैं फॉस्फेटिक Fertilizer के बारे में। फॉस्फेटिक Fertilizer का मतलब होता है ऐसे Fertilizer जिनमें फास्फोरस की मात्रा पाई जाती हो। किसकी मात्रा? जिसमें फास्फोरस की मात्रा पाई जाती हो। तो देखिए इसको याद करने के लिए सबसे पहले आप तीन सीधे सीधे याद करिए, single super phosphate, double super phosphate और ट्रिपल सुपर फॉस्फेट, ठीक है। अब सिंगल सुपर फॉस्फेट में फास्फोरस की मात्रा 16% होती है, डबल सुपर फॉस्फेट में फास्फोरस की मात्रा 16 की जस्ट डबल 32% होती है, और आपकी ट्रिपल सुपर फॉस्फेट में फास्फोरस की जस्ट ट्रिपल ट्रिपल जो है फॉस्फेट 48% होती है, यानी कि 16, 32, 48। इसके अलावा कुछ और याद करना है तो सिंगल सुपर फास्फेट में आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम में काफ़ी बार क्वेश्चन पूछा गया कि सिंगल सुपर फास्फेट में सल्फर की मात्रा कितनी होती है, तो सिंगल सुपर फास्फेट में सल्फर की मात्रा 12% तक होती है। कितनी होती है? 12% होती है। इसके अलावा 19% कैल्शियम भी पाया जाता है। किसमें है? सिंगल सुपर फास्फेट में 19% कैल्शियम भी पाया जाता है और 12% सल्फर पाया जाता है। अंतर यहाँ पर है, लड़के गलती कहाँ पर करते हैं? गलती करते हैं, पूछा जाता है कि सिंगल सुपर फास्फेट में सल्फर की मात्रा बताइए, और सल्फर की मात्रा होती है 12%, जबकि फास्फोरस की मात्रा इसमें होती है 16%। और पहला ऑप्शन 16% ही दिया हुआ होता है और पहले ऑप्शन पर ही टिक करके चले जाते हैं कि 16% जो है फास्फोरस पाया जाता है। सल्फर को वो ध्यान में नहीं रखते हैं और फास्फोरस के ध्यान में वह 16% लगा आते हैं और क्वेश्चन गलत हो जाता है। तो इस चीज़ को याद में रखना है कि सल्फर जो है वह 12% पाई जाती है और फास्फोरस 16% पाया जाता है, ठीक है। उसके बाद mono ammonium phosphate, mono ammonium phosphate 10 से 12% नाइट्रोजन पाई जाती है। इसमें मोनो अमोनियम फॉस्फेट में 10 से 12% नाइट्रोजन पाई जाती है और 48 से 61% कह लें या फिर 60% कह लें, 48 से 61% तक फास्फोरस पाया जाता है। उसके बाद di ammonium phosphate, di ammonium phosphate में 18% नाइट्रोजन, 18% नाइट्रोजन और 46% फास्फोरस पाया जाता है। क्या पाया जाता है? 18% नाइट्रोजन और 46% फास्फोरस पाया जाता है। देखिए आगे बात करते हैं हम लोग pottasic fertilizer के बारे में। pottasic fertilizer यानी कि ऐसे fertilizer जिनमें पोटास की मात्रा पाई जाती हो। किसकी मात्रा? पोटास की मात्रा पाई जाती हो। तो पहला आता है आपका पोटेशियम क्लोराइड, जैसे आपने काफ़ी सुना भी होगा, पोटेशियम क्लोराइड KCl लिखते हैं, या जिसे हम म्यूरेट ऑफ पोटास के नाम से भी जानते हैं। किसके नाम से? म्यूरेट ऑफ पोटास के नाम से भी जानते हैं। तो इसे हम MOP भी लिखते हैं। क्या लिखते हैं? MOP भी लिखते हैं, जिसमें पोटेशियम की मात्रा 60% होती है। कितनी होती है? 60% होती है। पोटेशियम सल्फेट, जिसे सल्फेट ऑफ पोटास भी कहा जाता है, SOP भी कहा जाता है, उसमें पोटास की मात्रा 48 से 53% तक होती है। कितनी होती है? 48 से 53% तक होती है। और उसके अलावा पोटेशियम नाइट्रेट कह लें या साल्ट पीटर, पोटेशियम नाइट्रेट या साल्ट पीटर में 44 से 46% तक तो पोटास पाया जाता है और 13% तक नाइट्रोजन पाई जाती है। कितनी? 13% नाइट्रोजन और 44 से 46% तक पोटास पाया जाता है। तो यहाँ तक जो है आपके Nitrogenous fertilizer, फॉस्फेटिक fertilizer और जो है आपके सभी के pottasic fertilizer, ये सभी Fertilizer कंप्लीट होते हैं, ठीक है। और अब Fertilizer में जो भी बचा होगा वह हम आपको वीडियो के माध्यम से प्रोवाइड करा देंगे। बाकी यदि नहीं है तो फिर हम लोग बात करेंगे मैन्योरिंग की ओर। जैसे ही manure खत्म होगा, बायो Fertilizer और उसके अलावा फिर हम लोग न्यूट्रिएंट एंड मैनेजमेंट पर आएंगे, ठीक है। तो प्लांट न्यूट्रिएंट पर आएंगे और लगभग आपका soil science कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो यदि आपने पिछले वीडियोस नहीं देखे हैं तो प्लीज़ देख लें। आपसे आगे मिलेंगे अगले वीडियो में, और यदि चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आपसे आगे मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।